रॉकेट इक्वेशन में एक बहुत इंपॉर्टेंट वेरिएबल है वीई, जो है रॉकेट ईंधन की निकास गति, the exit velocity of the propellant. Rocket सूत्र से साफ दिखता है कि जितना अधिक वीई होगा, सीधे अनुपात में उतना ही ज्यादा डेल्टा वी होगा, और डेल्टा वी बढ़ाना ही रॉकेट इंजीनियर का लक्ष्य है। अब रॉकेट इक्वेशन में एम नॉट या प्रारंभिक भार और एम एफ या अंतिम भार, इनको नापना तो आसान है, पर निकास गति वीई को कैसे नापें? अगर रॉकेट इंजीनियर वीई नहीं नाप सकता तो वो रॉकेट इंजन में बढ़ोतरी कैसे लाएगा? पर इसे नापें भी तो कैसे? इतने रफ्तार से निकलता प्रोपेलक जो दहन कक्ष से ज्वलन होके आ रहा है बहुत ही हाई टेम्परेचर और प्रेशर में, उसकी गति को नापने के लिए कैसे सेंसर या उपकरण चलेगा जो खराब भी ना हो और रिलायबल भी हो? तो दरअसल वीई को सीधे नहीं नापा जाता है, बल्कि उसे इनडायरेक्टली या अप्रत्यक्ष रूप से नापा जाता है। कैसे? ये होता है Rocket Thrust Equation या रॉकेट बल सूत्र का प्रयोग करके। बल सूत्र कहता है कि रॉकेट बल ईंधन के भार प्रवाह दर और ईंधन की निकास गति का गुणांक है। भार प्रवाह दर बताता है कि कितने किलो ईंधन प्रति सेकंड खपत हुआ। इसको नापना आसान है, सीधे देखना है कि कितने समय में कितनी टंकी खाली हुई। तो अब प्रश्न है कि रॉकेट बल कैसे नापें? इसका तरीका वही है जो आपने हाईवे पे ट्रकों का वजन नापने के लिए देखा होगा सिस्टम, जिसको कहते हैं धर्म कांटा। इसमें ट्रक एक मंच के ऊपर खड़ा होता है और मंच के नीचे लोड सेल होते हैं जो वजन नापते हैं। रॉकेट थ्रस्ट या बल बिल्कुल ऐसे ही नापा जाता है, सिर्फ इसमें धर्म कांटा को उल्टा कर दिया जाता है। अब रॉकेट इंजन नीचे से ऊपर को दबाता है और दबाने के जोर को लोड सेल से नापा जाता है, बिल्कुल जैसे ट्रक वाले धर्म कांटा में। फर्क यह है कि अब वजन ऊपर की दिशा में है। याद रहे, फिजिक्स में वजन और बल एक ही है, दोनों को नापा जाता है न्यूटन से। तो अब हमारे Thrust Equation में हमें F पता है, हमें m डॉट पता है। अब हम VE निकाल सकते हैं और उसको रॉकेट इक्वेशन में डाल सकते हैं। और गहराई और विस्तार में जानने के लिए देखिए YouTube channel ISROkartakyahai, जहां आपको रॉकेटरी और अंतरिक्ष विज्ञान की खूब जानकारी मिलेगी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और please like, share, subscribe, comment ज़रूर करें। बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरु कलेस विकार। जय बजरंगबली।